Y equal to mod of f x में हमने क्या कहा था, जितना भी मेरे पास कोई भी ग्राफ ले लेते हैं, अगर कोई भी ग्राफ ले लें, जैसे ये मेरे पास है y equal to f x है, ठीक है। अगर हम इसका क्या करें, डाउनवर्ड पोर्शन को क्या करें, इरेज कर दें। किसको इरेज कर दें, डाउनवर्ड पोर्शन को क्या करें, इरेज कर दें, ठीक है। यहाँ से अगर हम देखें तो मेरे पास इस पोर्शन, ये वाले पोर्शन को क्या करें, इरेज कर दें। सेम इसी के नीचे डिक्टोग्राफ बना दो और ये मेरे पास कुछ ये हो गया, ठीक। तो अगर हम देखें तो y equal to कितना होगा, मॉड ऑफ एफ एक्स होगा। y equal to कितना होगा, मॉड ऑफ एफ एक्स। तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमें कितना मिलेगा, अगर आप देखें तो इसके डाउनवर्ड वाले ग्राफ को हम क्या करें, इरेज कर दें। अगर डाउनवर्ड इस वाले ग्राफ को इरेज कर दें तो इसका रिफ्लेक्शन ले लें, यहाँ ये होगा मेरे पास, इसका रिफ्लेक्शन क्या होगा मेरे पास, ये होगा। क्लियर है। तो डाउनवर्ड वाले ग्राफ को अब इरेज कर देंगे तो ये मेरे पास कुछ ये बन जाएगा। यहाँ से अगर देखोगे तो कुछ ये बनेगा। इसे हम लोग क्या नाम दे देते हैं, यहाँ से अगर देखें तो यहाँ से अगर देखें तो ये मेरे पास y equal to mod of f x का ग्राफ बन जाता है। इतनी ही बात डिस्कस किया था। जैसे अगर हम मान लें हमें क्वेश्चन कहता है, जैसे हमें कुछ इस फॉर्मेट से मिले y equal to mod of cos x का हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, इसका ग्राफ क्या करना है, ड्रॉ करना है। अब y equal to mod of cos x का, तो पहले cos x का ग्राफ आप ट्रेस करिए। Cos x का ग्राफ आपको क्या मिलता है, अगर आप देखें तो cos x का ग्राफ आपको कुछ ये मिलेगा। ये मेरे पास किसका ग्राफ हो गया, cos x का, ठीक है। ये मेरे पास cos x का ग्राफ हो गया। समझ गए बात को। यहाँ से अगर देखें तो ये मेरे पास y equal to क्या लाइन हो गई, वन। और यहाँ से अगर आप देखिए तो ये मेरे पास लाइन क्या हो गई, y equal to minus one हो गई। यहाँ से मेरे पास ये y equal to minus one line हो गई। क्लियर है इतनी बात। तो यहाँ से अगर देखें तो ये मेरे पास क्या हो गया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसके जितने भी डाउनवर्ड ग्राफ हैं इन सब का क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन। तो इसका रिफ्लेक्शन कुछ ये होगा, इसका रिफ्लेक्शन कुछ ये होगा और इसका रिफ्लेक्शन, इसका रिफ्लेक्शन हमें ये मिलेगा। समझ रहे हो बात को। और इसको, इसका रिफ्लेक्शन कुछ इधर बनेगा। अब ये सब ग्राफ को क्या करेंगे, डाउनलोड वाले को इरेज कर देंगे। इसको क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। जब इरेज कर देंगे तो मेरे पास यही ग्राफ क्या बन जाएगा, कुछ अगर आप देखें तो यही ग्राफ क्या बनेगा, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा।
ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा और ये कुछ ऐसा और ये ऐसा बनेगा, ठीक है। इधर कुछ ऐसा और ये ऐसा बनेगा, क्लियर है। तो यहाँ से अगर आप देखिए तो ये मेरे पास y इक्वल टू कितना हो गया, वन हो गया। ये क्या हो गया, y इक्वल टू वन। तो इसीलिए अगर अब आप देखें तो ये मेरे पास ये graph y equal to mod of cos x का ग्राफ है। y इक्वल टू किसका हो गया, मॉड ऑफ कॉस एक्स का। इसका रेंज अगर आप देखेंगे तो रेंज कितना हो गया, जीरो से वन हो गया। रेंज कितना हो गया, जीरो से वन हो गया। इसका रेंज हमें कितना मिलेगा, जीरो से वन मिल जाएगा। समझ गए बात को। तो ये फॉर्मेट है जिसे हमें क्या करना है, समझना है और करना है। नोट करें इसको भी। हो गया। चले अब अगर हम देखें इसी फॉर्मेट से हमें एक नेक्स्ट टाइप ग्राफ का समझना है। अगर आपसे बच्चे कहा जाए to draw the graph of, to draw the graph of, draw the graph of y equal to f mod of x के बारे में कहा जाए, to draw the graph of y equal to f mod of x, clear है। तो यहाँ से अगर y equal to f mod of x कहा जाएगा तो यहाँ से बात को आप समझिए। अगर मेरे पास देखें तो ये मेरे पास क्या है, एक्स एक्सिस है, और ये मेरे पास क्या है, वाई एक्सिस है। ये मेरे पास क्या है, वाई एक्सिस है। अगर मान लें मेरे पास कोई भी ग्राफ ये दिया हुआ है, ये किसका ग्राफ है, y equal to f x, ये कितना दिया हुआ है, y equal to f x दिया हुआ है, ठीक है। तो जब हम mod of f mod of x का ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो जितना मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड वाला पोर्शन होता है, इस लेफ्ट हैंड वाले ग्राफ को क्या करते हैं, इरेज कर देते हैं। क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड वाले ग्राफ को इरेज कर देते हैं। जो remaining part of right hand side graph होगा, ठीक है, उसका क्या करेंगे, वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में एक रिफ्लेक्शन ले लेंगे। तो वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में अगर हम देखें तो एक रिफ्लेक्शन ले लेंगे तो ये मेरे पास कुछ बनेगा। अगर वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में एक रिफ्लेक्शन ले लेंगे तो क्या मेरे पास यही ग्राफ बनेगा कि नहीं बनेगा, यही मेरे पास ग्राफ बन जाएगा।
समझ पा रहे हैं कि नहीं बात को? तो अब जो मेरे पास ग्राफ बना है, इसका मतलब मेरे पास ग्राफ कुछ किस टाइप का मिल गया बच्चे? अगर आप देखेंगे तो मेरे पास ग्राफ कुछ ये हो गया, और अगर आप देखें तो मेरे पास ग्राफ कुछ ये हो गया। तो ये जो ग्राफ बन गया ये y equal to f mod of x का ग्राफ हो गया। किसका ग्राफ हो गया? Y equal to f mod of x का क्या हो गया? ग्राफ हो गया। समझ गए बात को? तो ये फॉर्मेट है ग्राफ के समझने का और करने का। अगर ये बात आप समझ गए तो आसानी से चीज़ें समझ जाएंगे। जैसे अगर हम इसी फॉर्मेट में ले ले बच्चे, जैसे आपसे कहा जाए कि हम अगर एक एग्जाम्पल ले लें कि हमें किसका ग्राफ ड्रॉ करना है, y equal to sine mod of x का ग्राफ ट्रेस करना है। किसका ग्राफ ट्रेस करना है? Y equal to sine mod of x का ग्राफ ट्रेस करना है। तो साइन मॉड ऑफ x के ग्राफ को ट्रेस करने के लिए बहुत simple सा कॉन्सेप्ट है। ये x axis है और ये y axis है। क्लियर है? यहाँ से अगर हम देखेंगे तो हमें कुछ ये ग्राफ होगा, कुछ ये ग्राफ होगा, और यहाँ से अगर देखें तो कुछ ये, ये मेरे पास कौन सी लाइन है बच्चे? Y equal to one. और यहाँ से अगर आप देखिए तो ये मेरे पास लाइन कौन सी? Y equal to minus one. तो आप क्या करेंगे, जितना भी मेरे पास इस साइड का ग्राफ है इस ग्राफ को क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। ये वाला लेफ्ट हैंड साइड वाले ग्राफ को क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। अगर अब आप लेफ्ट हैंड साइड का ग्राफ इरेज करेंगे तो नेक्स्ट ग्राफ अब आपको क्या मिला, इसके बाद अगर आप देखेंगे तो हमें ग्राफ क्या बचा, केवल ये ग्राफ का पोर्शन बचा, यही तो बचा। क्लियर है? अब आप क्या करेंगे, इसका रिफ्लेक्शन लेंगे। अगर आप इसका रिफ्लेक्शन ले लेंगे तो हमें रिफ्लेक्शन कितना बन जाएगा, इसका रिफ्लेक्शन कुछ यही तो मेरे पास बनेगा। तो ये जो ग्राफ बन गया ये किसका ग्राफ बन गया, y equal to sine mod of x का क्या हो गया, ये ग्राफ बन गया। किसका ग्राफ बन गया, y equal to sine mod of x का क्या हो गया, ये ग्राफ हो गया। इतनी बात समझ पा रहे हैं? ठीक है। जैसे आपसे इसी फॉर्मेट से कहा जाए, बहुत simple सा कॉन्सेप्ट है और लॉजिकल भी है। जैसे आपसे कहा जाए बच्चे, दूसरा एग्जांपल अगर देखें, आपसे कहा जाए draw the graph of, draw the graph of कितना, y equal to e की power mod of x. Clear है? अगर y equal to e की पावर मॉड ऑफ x का ग्राफ ट्रेस करना है तो आप सबसे पहले y equal to e की पावर x का ग्राफ ट्रेस करेंगे। तो y equal to e की पावर x, ये क्या है मेरे पास, x axis है, ये क्या है मेरे पास, x axis है, और ये मेरे पास क्या है बच्चे, y axis है। तो यहां से अगर आप देखें तो ये जो ग्राफ मिलता है ये y equal to e की पावर x का ग्राफ मिल गया, मिल गया। अब आपसे मैंने क्या कहा, आप क्या करेंगे, जो भी लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्राफ है इस ग्राफ को क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। जब आप इसको इरेज करेंगे तो अब आपको न्यू ग्राफ क्या मिला बच्चे, न्यू ग्राफ ये मिल गया, भाई new right hand side portion यही बनेगा। अब इसका y axis के रिस्पेक्ट में क्या लेना है, रिफ्लेक्शन लेना है। क्या लेना है, रिफ्लेक्शन लेना है। अगर y axis के रिस्पेक्ट में इसका रिफ्लेक्शन लेंगे तो रिफ्लेक्शन क्या मेरे पास कुछ यही बनेगा।
अगर रिफ्लेक्शन देखें तो रिफ्लेक्शन क्या मेरे पास कुछ यही बनेगा कि नहीं बनेगा? तो ये जो होगा y इक्वल टू कितना हो गया, e की पावर मॉड ऑफ x का ग्राफ हो गया। ये कर, ग्राफ ड्रॉ करने के क्या होते हैं, तरीके होते हैं। तो स्टैंडर्ड मेथड आपको ग्राफ के पता होने चाहिए कि किस फॉर्मेट से हमें ग्राफ ट्रेस करते हैं। अगर ये बात पता होगी तभी आप ग्राफ ट्रेस कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं। तो चलें ड्रॉ करें इसे पूरा, हो गया। अब यहां से समझे बच्चा, जैसे अगर आपसे कहा जाए टू ड्रा द, अब एक नया ग्राफ का फॉर्मेट हमें समझना है। जैसे अगर आपसे कहा जाए to draw the graph of mod of y, mod of y equal to f x, ये मेरे पास ग्राफ ट्रेस करना है, mod of y equal to f x, clear है? अगर mod of y equal to f x को ट्रेस करना है तो y equal to f x का ग्राफ सबसे पहले आप ट्रेस करेंगे बच्चे। Y equal to f x का ग्राफ मान लेते हैं मेरे पास ये कुछ रहा y equal to f x graph, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, जितना भी मेरे पास x एक्सिस के बिलो ग्राफ होगा, ये मेरे पास x एक्सिस है और ये मेरे पास क्या है बच्चे, y एक्सिस है, ये मेरे पास क्या है, y एक्सिस है। तो जो भी ग्राफ मेरे पास x एक्सिस के बिलो है, जो भी ग्राफ x एक्सिस के बिलो है, उस ग्राफ को आप क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। जो भी, जैसे ये ग्राफ x एक्सिस के बिलो है और ये x एक्सिस के बिलो है, इस ग्राफ को आप क्या करेंगे, इरेज कर देंगे, ठीक है। अब अगर आप देखें तो इस ग्राफ को इरेज करेंगे और ग्राफ को इरेज करने के बाद आपको ये कुछ ये बनेगा, ठीक है, और इसका रिफ्लेक्शन आपको कुछ ये बनेगा, ये मेरे पास रिफ्लेक्शन होगा। समझ रहे हैं कि नहीं? आप ग्राफ इरेज करेंगे और ग्राफ इरेज करने के बाद आप क्या करेंगे, एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में इसका रिफ्लेक्शन ले लेंगे। एक स्टेप चाहे तो और बढ़ा लीजिए, जैसे ये है मेरे पास, ये इरेज कर दिया है तो रिमेनिंग ग्राफ मेरे पास कुछ ये बनेगा। बचा हुआ ग्राफ आपके पास क्या बचता है, ये बनता, और क्या बनता, एक ये बनता, यही होता। अब इसका क्या कर लीजिए आप, एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में रिफ्लेक्शन ले लीजिए, तो रिफ्लेक्शन लेंगे तो या मिरर इमेज ले लीजिए, तो कुछ इस फॉर्मेट से हमें देखने को मिलेगा। समझे बात को? हमें क्या लेना पड़ेगा, मिरर इमेज लेना पड़ेगा, और मिरर इमेज अगर देखेंगे तो मिरर इमेज कुछ इस फॉर्मेट से हमें देखने को मिलेगा। क्लियर है इतनी बात? तो ये कहाँ पे नहीं, यही तो होगा, इसका रिफ ये होगा, मैं
ये
ये ऐसे गया है तो इसका मिरर इमेज तो यही बनेगा ना इस लाइन का। समझ पाए बात को? ठीक, तो जैसे एक simple सा एग्जांपल हम ले लेते हैं। जैसे आपसे कहा जाए कि अगर हम देखें, अगर मान लें mod of y equal to sine x का ग्राफ क्या करना है, ड्रॉ करना है। Mod of y equal to sine x का ग्राफ क्या करना है, ड्रॉ करना है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये मेरे पास क्या हो गया, एक्स एक्सिस हो गया, और ये मेरे पास क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया। ये मेरे पास क्या हो गया, वाई एक्सिस। तो ये मेरे पास क्या हो गया, साइन एक्स। ये मेरे पास क्या हो गया, साइन एक्स। तो यहाँ से अगर देखें तो y equal to one हो गया, और ये लाइन क्या हो गई, y equal to minus one हो गई। ये लाइन क्या हो गई, y equal to minus one. अब आप क्या करिए, यहाँ से जो भी डाउनवर्ड ग्राफ मेरे पास है उस ग्राफ को क्या करिए, इरेज कर दीजिए। तो जब ये डाउनवर्ड ग्राफ को आप इरेज कर देंगे तो जस्ट इसके नीचे अब ग्राफ क्या बनेगा बच्चे, अगर आप देखेंगे तो ये होगा, और ये ग्राफ अगर आप देखेंगे तो ये होगा, और अगर आप देखेंगे तो ये इधर होगा। ठीक है, ये हो गया। समझ गए बात को। अब इसका क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन ले लेंगे। इसका क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन ले लेंगे। तो अगर आप इसका रिफ्लेक्शन ले लेंगे तो अब इसका रिफ्लेक्शन ये होगा, इसका रिफ्लेक्शन ये होगा, और इसका रिफ्लेक्शन ये होगा। ठीक, ये कितना हो गया एक्स एक्सिस, और ये कितना हो गया वाई एक्सिस, ये कितना हो गया वाई एक्सिस, ये इसका रिफ्लेक्शन। समझ गए बात को? कोई डाउट है इसमें, नोट कर लीजिए, इसमें लिख लीजिए, मैं बोल दे रहा हूँ, इसको बना लीजिए फिर लिख लीजिए। हो गया, ये बनाए।
क्लियर? चलिए अब आप क्वेश्चन समझिएगा एक एक करके। लिखे, to draw the graph of, to draw the graph of, to draw the graph of y equal to y mod of y equal to mod of sin x, mod of y equal to mod of sin x, to draw the graph of mod of y equal to mod of sin x. देखिए बच्चा, इस ग्राफ को ट्रेस करने के लिए सबसे पहला काम आपको किसका ग्राफ ट्रेस करना है, y equal to sin x का। Y equal to sin x के बाद आपको किसका ग्राफ ट्रेस करना होगा, y equal to mod of sin x, और इसके बाद फिर आपको किसका ग्राफ ट्रेस करना होगा, mod of y equal to mod of sin x। ये पूरा का पूरा एक स्टेप आपको फॉलो करके चलना है। पहले y equal to sin x, फिर क्या होगा, y equal to mod of sin x, फिर किस पर आप मॉड लगाएंगे, mod of y equal to mod of sin x, हमें ये समझना है, ठीक है। तो यहाँ से अगर जैसे आप अगर देखें तो y equal to sin x का ग्राफ क्या होता है मेरे पास, y equal to sin x का ग्राफ ये होता है। अब अगर आप इसके मॉड का ग्राफ देखें तो ये y equal to sin x हो गया आपके पास। अगर आप इसके मॉड का ग्राफ देखेंगे तो इसके मॉड का ग्राफ आपको क्या मिलेगा, इसके मॉड का ग्राफ आप अगर देखें तो ये है, इसके मॉड का ग्राफ ये बनेगा बच्चे। सीधी सी बात है, जितने भी डाउनवर्ड ग्राफ हैं वो सारे ग्राफ क्या करेंगे, वो सारे ग्राफ आप यहाँ से बिलो ड्रा कर देंगे। तो मेरे पास बिलो कुछ ये बनेगा, ठीक है, ये बनेगा, ये हो गया मेरे पास, ये जीरो होगा, ये पाई होगा, ये टू पाई होगा, ये थ्री पाई होगा, ये फोर पाई होगा। क्लियर है इतनी बात? ये माइनस पाई होगा, ये माइनस टू पाई होगा, ये माइनस का थ्री पाई होगा। अब आप क्या करेंगे, इस ग्राफ का किस, भाई ये ग्राफ आपने ट्रेस कर लिया, ये किसका ग्राफ है, y equal to mod of sine x का ग्राफ हो गया। अब आप क्या करेंगे, इसी ग्राफ में अब हमें mod of y equal to mod of sine x का ट्रेस करना है, तो simple सी बात है, आपको क्या करना पड़ेगा, जितना डाउनवर्ड पोर्शन होता है उसे इरेज कर देते हैं। उसके बाद फिर आप क्या करेंगे, किसके अबाउट आप रिफ्लेक्शन लेंगे, एक्स एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन ले लेंगे या मिरर इमेज ले लेंगे। तो मिरर इमेज आपका क्या बनेगा, मिरर इमेज ये होगा, इसका मिरर इमेज ये बन जाएगा। तो जब मिरर इमेज आप देखें, यही मेरे पास लगभग मिरर इमेज बनेगा। तो नया ग्राफ, अब जो आपको नया ग्राफ बन के आ गया, नया ग्राफ मेरे पास कुछ ये मिल गया है। तो ये आपको बातें दिमाग में याद रखना है, ठीक है। ये हो गया और इधर से ये हो गया, ऐसे करके हमें एक ग्राफ देखने को मिलेगा। अगर आप देखेंगे तो कुछ हमें ये फॉर्मेट का, ठीक है, यही ग्राफ था आपके पास, ठीक। तो ये हमारे पास किसका ग्राफ हो गया, mod of y equal to mod of sine x का। समझे इतनी बात? ये फॉर्मेट है ग्राफ को ट्रेस करने का।
पिछली वाली स्लाइड।
क्लियर इतना? चलिए, अब आपको जो ग्राफ अब समझना है बहुत कॉन्सेप्चुअल है और थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है समझने में, उसे बहुत ध्यान से समझना है, ठीक है। अगर अब हम देखें तो हमें y equal to f x greatest integer of x के अंदर, ये कैसा ब्रैकेट है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x है। अगर हमें इसके ग्राफ को समझना है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, ठीक है, अगर हमें इसके ग्राफ को समझना है कि इसका ग्राफ किस फॉर्मेट में ट्रेस करते हैं, तो बहुत simple सा कॉन्सेप्ट है, उसे आप ध्यान से समझिएगा। जैसे मान लें मेरे पास कोई भी एक ग्राफ दिया हुआ है, तो पहले आप सीधी सी बात है, कोई भी फंक्शन दिया है तो आप उसका पहले एक ग्राफ ट्रेस कर लीजिए। आप ग्राफ ट्रेस करेंगे तो मान लीजिए कुछ इस फॉर्मेट से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। ग्राफ ट्रेस करने के बाद आप क्या करिए, आप यूनिट लेंथ के, यूनिट लेंथ, एक यूनिट लेंथ या यूनिट गैप का आप क्या करिए, वाई एक्सिस पे पॉइंट ले लीजिए, ठीक है, एंड पॉइंट ले लीजिए। जैसे मान लीजिए ये मेरे पास वन हो गया, ये मेरे पास टू हो गया, ये मेरे पास थ्री हो गया, ये मेरे पास फोर हो गया। यूनिट लेंथ की गैपिंग में आप पॉइंट ले लीजिए, ठीक है। मतलब समझ पा रहे हैं बात को, जीरो वन टू थ्री, ऐसे आप इंटीजर पॉइंट्स क्या करिए, वाई एक्सिस पे रिप्रेजेंट कर लीजिए, ठीक है। अब यहां से आप क्या करिए, लाइन को स्ट्रेस कर लीजिए, जैसे y इक्वल टू वन और क्या करिए y इक्वल टू टू, ये y इक्वल टू टू और ये क्या करिए y इक्वल टू थ्री और ये क्या होगा मेरे पास y इक्वल टू फोर, ये क्या हो गया y इक्वल टू फोर। भाई ये आप क्या करेंगे, जहां तक ग्राफ है आप उस फॉर्मेट में इसे ट्रेस कर लेंगे। इतनी बात समझ पाए। वही काम आप डाउन साइड भी करेंगे, ये माइनस वन, ये माइनस टू, ये माइनस थ्री और ये माइनस फोर। आप डाउन साइड भी ग्राफ ट्रेस करेंगे y equal to minus one, हम मान लेते हैं ये इसको टच कर रहा है, ठीक है। अब आप देखेंगे कि ये ग्राफ जनरली इस लाइन को, इस लाइन को कितने पॉइंट्स पे कट किया, एक यहां कट किया, एक यहां कट किया, एक यहां कट किया, जहां जहां कट करता है वहां वहां आप इस तरीके से पॉइंट्स क्या करिए, मेजर लिख वो कर लीजिए, ठीक है। यहाँ कट किया और यहाँ कट कर लिया, यहाँ कट कर लिया, यहाँ कट कर लिया। समझ पाए बात को? अब मेरी बातों को एकदम ध्यान से समझिएगा। आपने पढ़ा है कि अगर एफ एक्स की वैल्यू कोई भी मेरे पास, मैं यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर के बारे में बता रहा हूँ, आप समझिएगा कि अगर मेरे पास एफ एक्स की value greater than or equal zero less than one है तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होगा मेरे पास बच्चे, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो होगा कि नहीं होगा। और अगर एफ एक्स की वैल्यू मेरे पास वन से टू के बीच है और वन के इक्वल हो सकता है तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर किसके इक्वल है, वन के। क्लियर इतनी बात? तो मुझे एक बात बताएं यहां से, अब आप समझना, ये ओरिजिन पॉइंट है, ये बात बताइए, अब मेरे पास यहां से वन से टू के बीच ये ग्राफ पूरा है, ठीक है, टू पे तो मुझे यही वैल्यू मिलेगी, लेकिन जैसे ही ग्राफ की वैल्यू y की वैल्यू टू से छोटी होगी तो मेरे पास ये वैल्यू मिलने लगेगी कि नहीं। तो आप मुझे बताएं क्या यहाँ पे मुझे ये एरो लगा लेना चाहिए और यहाँ पे क्या मेरे पास वन पे ये ग्राफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये ग्राफ मिलेगा, मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा। अगर इसी फॉर्मेट से इस यहां से यहां तक के ग्राफ को मैं बात को समझूं तो आप मुझे बताइए, यहां से अगर मैं थोड़ा कलर चेंज कर लूं, इसको ले लेता हूं, ग्रीन ले लो, ठीक है। अब मुझे यहाँ से यहाँ तक बताइएगा, क्या यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू आपको ये मिलेगी? भाई यहाँ पे तो ये मिल रहा है, ये तो हो नहीं सकता। अब आप क्या करिए, चाहे तो आप यहाँ से भी ऐसे करके लाइन ट्रेस कर सकते हैं, जिन जिन पॉइंट्स पे कट किया है आप ऐसे ट्रेस कर सकते हैं, आप ऐसे ट्रेस कर लीजिए जिन जिन पॉइंट्स पे कट किया है। अब आप यहाँ से यहाँ तक को थोड़ा ऑब्जर्व करिए तो यहाँ पे तो यही वैल्यू मिलेगी, लेकिन यहाँ से जैसे ही वन से कम होगी एफ एक्स की वैल्यू जीरो मिलने लगेगा। तो y equal to zero graph मेरे पास ये होगा कि नहीं होगा, ये स्किप करेगा, यहाँ एरो लगा दीजिए, एरो, लेकिन वन जीरो पे तो जीरो ही मिलेगी ना बच्चा। समझ पा रहे हैं बात को, यहाँ तक क्लियर है? <clears throat> इधर पे थोड़ा देखिए, यहाँ से यहाँ, अब आप मुझे बताइए माइनस वन पे कितना मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, लेकिन मेरे पास जैसे ही जीरो से छोटा होगा हर एक केस में वैल्यू कितना मिलने लगेगा, माइनस वन मिलने लगेगा। तो मेरे पास एरो लगा के अगर देखें इसका ये ग्राफ होगा कि नहीं होगा बच्चे, ये ग्राफ बन जाएगा मेरे पास। अगर इसी फॉर्मेट से देखिए, यहां तक समझ पा रहे हैं, अगर इसी फॉर्मेट से इस ग्राफ पे अगर आप ऑब्जर्व करिए तो ये तो जीरो है, जीरो पे अगर एफ एक्स की वैल्यू जीरो है तो जीरो ग्रेटेस्ट इंटीजर मिलेगा, लेकिन एफ एक्स की वैल्यू जैसे ही जीरो से छोटी होगी तो क्या मेरे पास ग्राफ ये मिलने लगेगा, लेकिन जीरो पे जीरो होगा तो यहाँ एरो किधर लगेगा, इधर, लेकिन जीरो माइनस वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, और इसके अंदर वाली जितनी वैल्यू होगी सबका कितना मिलेगा, माइनस वन मिलेगा। समझे ना बात को। अगर इसी फॉर्मेट से आप यहाँ पे समझिए जीरो है तो जीरो का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो, लेकिन इसके अंदर जितनी वैल्यू है सबका कितना होगा, मेरे पास जीरो होगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें और वन का वन होगा तो यहाँ पे ये एरो लग जाएगा कि नहीं, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर बनेगा, बन जाएगा। इसी फॉर्मेट से आप यहाँ पे देखिए वन का मेरे पास वन होगा, लेकिन यहाँ से यहाँ जितनी भी वैल्यू होगी सबका कितना होगा वन, लेकिन जैसे ही टू पे जाएगा टू होगा तो इसका ग्रेटेस्ट ये मेरे पास बनेगा कि नहीं बनेगा। अगर इसी तरीके से इसका देखेंगे तो इसका क्या बनेगा मेरे पास, ये बनेगा बच्चा। समझ पाए बात को, और आप समझ गए होंगे। इसी फॉर्मेट से अगर आप इधर भी देखेंगे तो यहाँ पे मेरे पास कितना बनेगा, अगर ये लाइन ट्रेस कर लूँ मैं, ये ड्रॉ कर लें अगर ऐसा कुछ, तो यहाँ पे मेरे पास टू पे टू होगा, लेकिन यहाँ से यहाँ पे अगर आप देखेंगे वन पे वन होगा तो इसका मेरे पास ये बनेगा, और इसका अगर आप देखेंगे तो ये बनेगा, और इसका आप देखेंगे तो मेरे पास ये होगा। यहाँ से यहाँ तक अगर आप देखेंगे तो मेरे पास ये होगा।